Hey everyone, welcome to Adda247 school channel. तो भाई आज हम करने वाले हैं हमारा वन शॉट रिवीजन और सबसे पहले मैं आपके वन शॉट उनके कराऊंगी, उन चैप्टर्स के कराऊंगी जो कि आपको लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो बहुत ज़्यादा धांसू है और बहुत ज़्यादा सबसे ज़्यादा मार्क्स आपको दिलाएंगे। ठीक है, तो आज हम कर रहे हैं प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस चैप्टर को। सबसे पहले आपको अगर मैं एक बात कहूँ तो मैं सिर्फ आपसे ये कहना चाहूँगी, जो बच्चे अभी भी ये सोच रहे हैं कि why one shot, why all this, तो guys work smarter not harder. अगर आपका ये कछुआ इस तरीके से जाता दौड़ने से तो आपका खरगोश से भी आगे चला जाता, तो इसीलिए हम बोलते हैं work smarter not harder, right. तो कर लेते हैं हमारे वन शॉट को शुरू। सी गाइस, आपके मेंडल के वर्क पढ़ने से पहले थोड़ी सी कुछ चीजें जान लो। देखो, जब हमारे पास हम बात करते हैं तो आसपास की चीजें होती है, कोई आपको जनरल बोलता है तो अपने पापा जैसा दिखता है, मम्मी जैसा दिखता है, तो आपके पापा से आपके अंदर कैसे फीचर्स आ गए, मम्मी से आपके अंदर कैसे फीचर्स आ गए, कोई तो ऐसी चीज़ है जो आपकी ट्रांसफर हो रही है, राइट। कोई तो ऐसी चीज़ है जो कि इनहेरिट हो रही है, और इन्हीं चीज़ों के ऊपर जो एक्सपेरिमेंट किया गया था वो हमारे किया गया था जॉर्ज मेंडल ने। अगर मैं जॉर्ज मेंडल की बात करूँ तो एक ऑस्ट्रे-, ऑस्ट्रियन मॉन्क थे और इन्होंने देखा कि हमारे पास एक गार्डन है और गार्डन के अंदर बहुत सारे पी प्लांट्स और उनके अंदर बहुत सारी वेरिएशन है। तो उनके दिमाग में कुछ बात खन की और उन्होंने कर दिया कुछ एक्सपेरिमेंट, और इन्हीं ने सबसे पहले जेनेटिक्स की नींव को रखा, इसीलिए हम कहते हैं इसको फादर ऑफ जेनेटिक्स बोल देते हैं, राइट। अब उन्होंने किया क्या, उन्होंने भाई कुछ काम किया, उन्होंने ये करा कि जॉर्ज मेंडल ने हाइब्रिडाइजेशन की। हाइब्रिडाइजेशन यानी दो तरीके के प्लांट्स को एक हाइब्रिड उनका बना दिया, एक नया बेबी उनका बना दिया। अब यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन उन्होंने की तो उन्होंने कुछ फीचर्स लिए कि भैया मैं जो हाइब्रिडाइजेशन करूंगा वो पी प्लांट की ही करूंगा। उसके पीछे कुछ रीजन थे, उसके पीछे कुछ रीजन थे। रीजन थे ये कि पहले बात तो उसके अंदर बहुत सारे करेक्टर थे, जैसे कि हाइट देख सकते हैं, फूल का कलर देख सकते हैं, बीज का रंग देख सकते हैं, शेप देख सकते हैं। साथ में उनके अंदर भी कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट था कि जो बीज था वो राउंड होगा कि रिंकल्ड होगा, ग्रीन होगा कि येलो होगा, ड्वार्फ होगा या टोल होगा हाइट में भी, फ्लावर का कलर भी पर्पल होगा या फिर वाइट होगा। तो मतलब आपके ट्रेट बहुत सारे थे, प्लस दूसरा उसके अंदर कॉन्ट्रास्टिंग फीचर्स बहुत सारे थे। इसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो भैया आपका जो पी प्लांट था वो लाइफ टाइम पे लिए कम होता है और काफी सारे फीचर्स, काफी सारे बच्चे एक टाइम पे बनाते थे। बच्चे का सेंस यहाँ पे कि बहुत सारे बीज बनते हैं तो बहुत सारे आपके नए प्लांट्स में आपका बन जाता है। और इन्होंने क्या किया, एक मैथमेटिकल, इन्होंने क्या किया, एक मैथमेटिकल संबंध बना दिया हमारे बायो के साथ। और इन्होंने बहुत सारा, बहुत बार उसको रिपीट किया, रिपीट किया, कम से कम ये मान लो 1856 से लेके 1863 तक, कितना 1863 तक इन्होंने बहुत सारा टाइम इसको दिया, कम से कम लगभग 7 साल इन्होंने ये एक्सपेरिमेंट करा, तब जाके इन्होंने फर्दर ऑन अपनी थ्योरी दी। पहले तो उनके फीचर्स कई बार आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, इनके फीचर्स के बारे में थोड़ा इंपॉर्टेंट लिख लीजिएगा, कौन से कौन से करेक्टर थे। करेक्टर था आपका स्टेम का हाइट, या तो टोल है या ड्वार्फ है, फ्लावर कलर वॉयलेट या व्हाइट, फ्लावर पोजीशन एक्सियल या टर्मिनल, पॉड शेप इनफ्लैटेंड या कॉन्स्ट्रिक्ट, पॉड कलर ग्रीन और yellow, seed shape round and wrinkled, seed colour yellow और ग्रीन। ये उन्होंने क्या लिए, कुछ भाई कॉन्ट्रास्टिंग फीचर्स लिए। अब इनसे इन्होंने एक्सपेरिमेंट करा, एक्सपेरिमेंट करके इन्होंने तीन नियम दे दिए। इन्होंने बोला law of dominance, law of segregation, law of independent assortment. ये तीन नियम इन्होंने अपने कुछ एक्सपेरिमेंट्स के बेस पे दिए। जैसे कि हम पढ़ेंगे कि ये जो दो है ये मोनो हाइब्रिड एक्सपेरिमेंट के बेस पे दिए। किसके बेस पे? मोनो हाइब्रिड के बेस पे। और ये जो है आपके डाई हाइब्रिड के बेस पे। किसके बेस पे? डाई हाइब्रिड के बेस पे इन्होंने दिए, राइट। अब यहां से किस तरीके से इन्होंने मोनो हाइब्रिड से लो निकाले, सबसे पहले हम शुरुआत जो है इसी की करते हैं। चलिए, तो सबसे पहले हमारा आता है लॉ ऑफ डोमिनेंस, और ये किसके ऊपर बेस है हमारा? आ, ये हमारा बेस है भैया, हम्म, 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 ये हमारा बेस्ड है मोनो हाइब्रिड क्रॉस के ऊपर। तो सबसे पहले तो ये जान लो कि जो मोनो हाइब्रिड है, मोनो हाइब्रिड का मतलब क्या है, मोनो हाइब्रिड क्रॉस का मतलब क्या है, ताकि आप उस चीज को बहुत इजीली समझ जाओ। मोनो का मतलब क्या होता है? मोनो का मतलब होता है वन, हाइब्रिड का मतलब क्या होता है? वन करेक्टर, वन करेक्टर, एक करेक्टर इन्होंने लिया और उस एक करेक्टर को, एक करेक्टर आपने कॉन्ट्रास्टिंग फीचर्स में लिया है, ये भी याद रखना। ये करेक्टर कैसे लिया है? दो अलग अलग ट्रेट में, दो अलग अलग ट्रेट में, कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स में लिया है, ठीक है। और इनकी करा दी हमने क्या? हाइब्रिड। इन ट्रेट्स की हमने क्या करा दी? हाइब्रिड करा दी। अब जो हाइब्रिड के बाद जो भी आया है, जो हमारी एफ वन प्रोजेनी आएगी, इसका मैं क्रॉस करा दूंगी एफ वन का एफ वन के साथ ही। यानी कि मैंने एक करेक्टर लिया, उस करेक्टर के दो कॉन्ट्रास्टिंग फीचर्स लिए, उन फीचर्स का आपस में हाइब्रिड कराया और जो भी मेरा हाइब्रिड बनाया उसका आपस में क्रॉस करा दिया। तो that is actual mono hybrid cross. जैसे कि मैं एक प्लांट ले लूं, एक आपका करेक्टर ले लेती हूं, मैं ले लेती हूँ एक करेक्टर हाइट, मैं करेक्टर ले लेती हूँ हाइट। हाइट के अंदर एक तो टोल होगा, एक ड्वार्फ होगा, आपस में इनका क्या करा दूं मैं, आपस में इनका मैं करा दूं हाइब्रिड, और जो हाइब्रिड बनेगा मेरा, जो एफ वन प्रोजेनी बनेगा, उस एफ वन को एफ वन के साथ ही क्रॉस करा दूं, ऐसा कुछ मैं कर दूं तो ये मेरा क्या कहलाएगा, mono hybrid cross. For example ले लेते हैं, यहाँ पे जो भी हम टॉलर ड्वार्फ लेंगे ये प्योर लेंगे। कैसे लेंगे? प्योर लेंगे। हम लेट कर लेते हैं कि जो टॉल हाइट के लिए हमारे एलील रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो आपके बड़े वाले कैपिटल वाले टी है, और जो आपके ड्वार्फ के लिए है वो स्मॉल टी आपके रिप्रेजेंट करते हैं। ये आपका कैसा है? टोल, और ये आपका कैसा है? ड्वार्फ। ये कैसा है? ड्वार्फ है। ठीक है, अब आपस में अगर मान लो मैं यहाँ से गैमीट बनाऊंगी, ये वाला अपना एक अलग गैमीट बनाएगा, ये वाला प्लांट एक अपना अलग गैमीट बनाएगा, तो यहाँ से जब गैमीट बनाया जाएगा तो पॉसिबिलिटी है ये वाला आ जाए एलील, या फिर पॉसिबिलिटी है ये वाला एलील आ जाए, बट आएगा तो इनमें से ही एक, और क्योंकि दोनों सेम है तो कोई भी आए तो फर्क सेम रहेगा। तो इधर से टी आ गया, अब यहाँ से भी एक आएगा गैमीट, ये आए या ये आए, तो इधर से आपका बड़ा टी आ जाएगा, यानी कि हमारे पास एक टी और टी ये वाला बॉन्ड आ जाएगा। और जब इस तरीके से जब एक टॉल और एक ड्वार्फ को दोनों को हम हाइब्रिड कराते हैं, दोनों का जब क्रॉस हम कराते हैं प्योर और टॉल का, सॉरी टॉल एंड ड्वार्फ का, तो हमारे पास जो आता है आंसर वो आता है एक टॉल प्लांट ही बन के आता है। ऐसा क्या हुआ भाई, ये टॉल प्लांट हुआ, ड्वार्फ कहाँ गया? होना तो ये चाहिए ड्वार्फ है टॉल है तो बीच वाली हाइट आ जाए, दोनों का असर दिख जाए, बट वो नहीं हुआ, बना कैसा? टोल प्लांट। तो यहां से हम चीज निकालते हैं कि जब हमारी एफ वन प्रोजेनी बनती है हमारे इन पेरेंट से कि भाई कुछ तो ऐसी चीज है जो कि डोमिनेंट है और कुछ ऐसी भी चीज है जो कि रिसेसिव है, तो यहां से इस क्रॉस से हमारा निकलता है क्या? डोमिनेंसी का लो। क्या निकलता है? डोमिनेंसी का लो, जो ये कहता है कि हमारे जो एलील्स होते हैं कुछ डोमिनेंट होते हैं, दूसरे रिसेसिव होते हैं, और एक ऑर्गेनिज्म के अंदर कम से कम एक डोमिनेंट या फिर एक आपका रिसेसिव जो है मिलेगा ही मिलेगा। हमारे पास दो एलील होते हैं, चांस है दोनों रिसेसिव हो, दोनों डोमिनेंट हो, या फिर एक डोमिनेंट एक रिसेसिव हो, किसी भी तरीके का यहाँ पे वो चांस हो सकता है। ठीक है, अब ये तो हमने यहाँ तक बात की, यहाँ तक हमने ये हाइब्रिड बना लिया है, यहाँ तक हमने क्या बना लिया है? हाइब्रिड बना लिया है। अब इस हाइब्रिड के आगे क्या, इस हाइब्रिड की, इस एफ वन जनरेशन की आपस में F one into F one करना है, यानी मेरे को ये क्रॉस करना है। जब मैं यहाँ से छोटा टी बड़ा टी छोटा टी बड़ा टी यानी हेटेरोजाइगस कंडीशन को आपस में जब क्रॉस कराऊंगी एफ वन जनरेशन को, तो यहाँ से अलग-अलग पॉसिबिलिटी निकल के आती है। पॉसिबिलिटी है कि जब गैमीट मेरा बने तो वहां से बड़ा टी आ जाए, पॉसिबिलिटी है छोटा टी आ जाए। ठीक है, अब ये तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी, ये रिएक्ट तो इसके साथ ही करेंगे, मिलेंगे तो इसके साथ ही, तो पॉसिबल है बड़े टी के साथ छोटा टी आ जाए या बड़ा टी आ जाए, और छोटे वाले टी के साथ बड़ा टी या छोटा टी उधर से आ जाए, तो उधर से भी तो एक ही आएगा, इधर से भी एक ही जाएगा। हमको नहीं पता इनमें से कौन सा जाएगा, हमको इनमें से नहीं पता कौन सा जाएगा, तो हम निकालते हैं प्रोबेबिलिटी कि हमारे क्या-क्या गैमीट्स के कॉम्बिनेशन पॉसिबल है। मान लेते हैं ये वाला टी आया है और इस, इस वाले टी के साथ यहाँ पे ये वाला आया है, तो हमारा एक तो कॉम्बिनेशन बन जाता है कि हमारा एफ वन के अंदर डबल टी बनेगा, एक कॉम्बिनेशन बन जाता है आपका, कैसा बन जाएगा, एक छोटा टी एक बड़ा टी बन जाएगा। एक पॉसिबिलिटी है सेम ऐसे ही वाली, सेम कंडीशन की, और एक पॉसिबिलिटी है बिल्कुल ड्वार्फ वाली। यानी ये चार पॉसिबिलिटी, ये हमारे क्या है, ये हमारे हैं गैमीट्स। इसको आप भूलोगे नहीं, इसको आप भूलोगे नहीं कि ये हमारे जो है गैमीट्स यहाँ पे कंबाइन हो रहे हैं, और इस गैमीट्स के कंबाइन होने से, इन गैमीट्स के कंबाइन होने से यहाँ पे ये ये चीज पॉसिबिलिटी में आ रही है, ठीक है, ये ये चीज हमारी पॉसिबल है। अब जब हमने देखा कि भैया अगर मैं बात करूं ये वाला पॉसिबल हो रहा है, अगर आपका डबल टी डबल टी आ रहा है, बड़े वाले टी, तो वहां पे मेरा प्लांट टोल बन रहा है, ठीक है। हेटेरोजाइगस में एक बड़ा टी छोटा टी है तो वहां पे भी टोल आ रहा है, यहाँ भी टोल, और यहाँ पे जब दोनों छोटे टी है तो that is dwarf, that is dwarf. यानी आप देखो फिनोटिपिकल, देखो फिनोटाइप क्या होता है समझिए जरा। फिनोटाइप होता है कि हम जो चीज बाहर से देखते हैं, आउटर अपीयरेंस किसी चीज की। तो यहाँ पे मेरे पास एक दो तीन, तीन तो टोल प्लांट है, एक ड्वार्फ प्लांट है, थ्री रेशियो वन आ गया, यानी टोल रेशियो ड्वार्फ जो मेरा आया वो कैसा आया, थ्री रेशियो वन में आया, तीन टोल है एक छोटा है। वहीं पे अपोजिटली जीनोटाइप में देखूं इनका, जीनोटाइप is, genotype क्या होते हैं, जीनोटाइप होता है हमारा, जीनोटाइप होता है हमारा क्या, जेनेटिक मेकअप, जेनेटिक मेकअप। देखो एक तो हमारे पास ये आया है, एक हमारे पास ये आया है, ऐसे ऐसे दो आए हैं, एक ये आया है, यानी हमारे पास तीन तरीके के, तीन अलग अलग तरीके के क्या आए हैं भाई, गैमीट्स आए हैं या फिर प्लांट्स आए हैं, एक ये, दो ये, एक ये। यानी कि हमारे पास जीनोटाइप की रेशियो क्या आ गई, one ratio two ratio one, ये आ गई, ठीक है। इजी था फिनोटाइप जो बाहर से दिखाई दे, तो बाहर से तो कम से कम ये नहीं दिखेगा, बाहर से या टोल होगा या ड्वार्फ होगा, सिंपल एज that. तो यहाँ पे जो हमारी बेसिक चीजें निकल के आई है, बेसिक चीजें हमारी निकल के ये आई है कि अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ मोनो हाइब्रिड के अंदर, मोनो हाइब्रिड के अंदर अगर मैं बात करती हूँ तो यहाँ पे मेरे पास जो जीनोटाइप रेशियो आई है वो आई है one ratio two ratio one, और इस वन का मतलब है दोनों बड़े टी, इस टू का मतलब है हेटेरोजाइगस कंडीशन, इस वन का मतलब है दोनों ड्वार्फ टी, राइट। अगर मैं यहीं पे फिनोटिपिक की बात करूं कि फिनोटिपिक कैसी आई है, तो फिनोटाइप आया है थ्री रेशियो वन, थ्री का मतलब है टोल है और वन का मतलब है कि ये हमारा क्या है, ड्वार्फ है। क्या मतलब है इसका, ड्वार्फ है। ये चीज आप याद रखेंगे, यानी कि छोटा है, ये चीज हम जो है याद करने वाले हैं। अब यहाँ पे देखो डोमिनेंट ने क्या कहा था, लॉ ऑफ डोमिनेंस ने कहा था कि भाई हमारे पास जो है क्योंकि हमारे पास कुछ ऐसे करेक्टर थे जो अभी टोल ही है, एफ टू जनरेशन के अंदर भी टोल ही है, यानी कि कोई ना कोई चीज वहाँ पे है जो कि हमको क्या करेगी, डोमिनेंट है। बट उसके कुछ एक्सेप्शन है, कुछ अपवाद है, जिसको हम कहते हैं, पहला एक्सेप्शन है इनकम्प्लीट डोमिनेंस का। इनकम्प्लीट डोमिनेंस में क्या होता है कि जब तक आपके पास होमोजाइगस कंडीशन है, होमोजाइगस कंडीशन है तो आप एक्सप्रेस कर पाओगे अपने आप को। अगर वहाँ पे हेटेरोजाइगस कंडीशन है, हेटेरोजाइगस के अंदर तो आपका मिक्सचर बन जाएगा, आप अपने आप को एक तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर पाओगे। जैसे कि एंटेरियम स्पीशीज का एक एग्जाम्पल हो जाता है जिसको हम बोलते हैं स्नैप ड्रैगन। एग्जाम्पल इसका क्या हो जाता है, स्नैपड्रैगन। स्नैपड्रैगन एंटेरियम स्पीशीज जो हमारी होती है उनके अंदर क्या होता है बेटा कि मान लो हमारे पास एक डोमिनेटिंग होती है, डोमिनेट होता है, जो डोमिनेट करता है वो करता है रेड फ्लावर, आर आर हम इसको लिख देंगे आर आर, ठीक है। रिसेसिव जो होता है वो होता है हमारा व्हाइट फ्लावर ये, ठीक है। बट जब आपस में ये मिक्स करेगा तो यहाँ पे आर डब्ल्यू आ जाना चाहिए था पहले वाली स्टेज में, और आर डब्ल्यू में क्योंकि आर हमारा रेड हमारा डोमिनेंट है तो सारे रेड हो जाने चाहिए थे, बट ऐसा नहीं हुआ। हुआ क्या, सारे पिंक कलर आ गए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अपने आप को डोमिनेंट दिखाने के लिए आर को ये वाला भी आर ही चाहिए। जब तक यहाँ पे दोनों जगह पे आर आर नहीं होंगे तब तक आपका लॉ ऑफ डोमिनेंस यहाँ पे नहीं दिखने वाला है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे एक चीज निकल के आती है कि जब हम रेड और व्हाइट प्लांट को आपस में हाइब्रिड कराते हैं, उनका हाइब्रिडाइजेशन कराते हैं, तो वहाँ से पिंक कलर का फ्लावर निकल के आता है, that is called incomplete dominance, right. तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस का मतलब क्या था कि जब हमारे पास होमोजाइगस कंडीशन के अंदर ही डोमिनेंसी या फिर रिसेसिवनेस हमको नजर में आए, अगर वहाँ पे डोमिनेंसी नहीं, नहीं नजर आएगी अगर वहाँ पे होमोजाइगस कंडीशन नहीं है, रिसेसिवनेस भी नजर नहीं आएगी अगर वहाँ पे होमोजाइगस कंडीशन नहीं है। हेटेरोजाइगस के अंदर दोनों अपना अपना प्रभाव दिखाने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट हमारा आ जाता है क्या, इसका ही एक एक्सेप्शन जिसको हम बोलते हैं को डोमिनेंस, जिसको हम क्या बोलते हैं, को डोमिनेंस बोलते हैं। देखो हमने लॉ ऑफ डोमिनेंट में क्या पढ़ा थी, एक जीन के ऊपर दो एलील है, उन दो एलील में एक डोमिनेंट होगा एक रिसेसिव होगा। बट हमारा blood group A B, blood group A B, blood group A B, एक के ऊपर एक है तो एक के ऊपर बी है, एक के ऊपर ए है एक के ऊपर बी है। लॉजिकली तो ये होना चाहिए कि हमारा ब्लड ग्रुप या ए हो या बी हो, दो ए बी क्यों है, क्योंकि लॉ ऑफ डोमिनेंस नहीं रहेगा। अगर मेरा आई ए और आई बी है तो मान लो ए डोमिनेंट है तो ए होना चाहिए, बी है तो बी होना चाहिए, बट ये तो दोनों अपना बराबर का इफेक्ट दिखाते हैं, तो इसको हम कहते हैं को डोमिनेंस। यानी कि जब हमारे alleles, when are alleles both alleles on a gene show themselves या show their expressiveness, right, तो that is called codominance. आगे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपने एक चीज भी देखी होगी कि पहले जो है टोल और ड्वार्फ था, उनसे सारे टोल बने, उसके बाद हमारा एक ड्वार्फ भी निकल के आया था, वन टू वन हमने किया था, एक ड्वार्फ भी निकल के आया था, वन रेशो आई थी उस ड्वार्फ की। यानी कि ऐसा क्या हुआ कि वापिस से ड्वार्फ आ गया। इसका मतलब तो ये है ना कि जो हमारे गैमीट हैं वो सेग्रीगेट होते हैं, हमारे जो ये पेयर बनते हैं डबल टी सिंगल टी, ये टी छोटा टी बड़ा टी, ये कभी भी कंबाइंड स्टेट में नहीं रहते हैं, ये आपका आल सारे के सारे अलग होते हैं जब हमारा क्या होता है, जब हमारा मियोसिस होता है, मियोसिस होता है और जब हमारे गैमीट फॉर्म होती है, गैमीट फॉर्मेशन के टाइम पे हमारे एलील्स जो है क्या हो जाते हैं भाई, अलग अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पे मोनो हाइब्रिड क्रॉस से हमारे दोनों के दोनों लो जो है भाई क्या हो जाते हैं, कंप्लीट हो जाते हैं एक तरीके से। ठीक है, चलिए आगे अगर मैं बात करूं तो हमारा आ जाता है इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का लो, और इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का नियम जो है ये हमारा बेस्ड है किसके ऊपर, डाई हाइब्रिड क्रॉस के ऊपर। ठीक है, तो पहले डाई हाइब्रिड क्रॉस को समझो। डाई का मतलब क्या है, डाई का मतलब है टू, हाइब्रिड का मतलब है क्या, इन इनका हाइब्रिड, और फिर जो इससे हमारा हाइब्रिड बनेगा इसका हाइब्रिड का क्रॉस इधर। यानी हमने दो करेक्टर्स लिए, दो करेक्टर्स लिए। फॉर एग्जाम्पल मैं करेक्टर ले लेती हूँ कि एक सीड है, दूसरा भी सीड है। एक करेक्टर तो ये ले लिया मैंने कि उसका कलर और उसका शेप, दूसरा भी मैंने लिया कलर और शेप, क्योंकि ये दोनों करेक्टर हैं तो यहाँ पे इसके फीचर अलग-अलग हो जाएंगे। कलर इसका येलो, शेप इसकी राउंड, कलर इसका ग्रीन, शेप इसकी रिंकल्ड। ठीक है, अब यहां पे एक चीज देखना बहुत ध्यान से, बहुत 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 ज्यादा ध्यान से देखो एक चीज। एक चीज ये देखो कि डाई हाइब्रिड हमने क्या लिया, हमने किसी भी पर्टिकुलर चीज के दो करेक्टर लिए। करेक्टर दो क्या लिए, सीड के कलर और सीड का शेप। दो करेक्टर है, एक दो, और इन करेक्टर्स के अंदर भी ऑल्टरनेटिंग फीचर्स लिए, एक येलो है तो दूसरा ग्रीन, एक राउंड है तो एक आपका रिंकल्ड। दो करेक्टर हो गए, डाई हो गया। अब आपस में इन दोनों का हम करा देंगे हाइब्रिड, इनका हम बना देंगे एक बेबी, ये हमारे पेरेंट है तो इनसे बनेगी F one progeny, that is our hybrid.
ठीक है? और इस F1 one into F one यानी दोनों हाइब्रिड का जब हम क्रॉस कराएँगे तो that is hybrid दो से दो करेक्टर का बना हुआ हाइब्रिड और उस हाइब्रिड का दोबारा क्रॉस कराएँगे, यानी F1 one into F one कराएँगे तो वो हमारा हो जाएगा डाई हाइब्रिड क्रॉस हो जाएगा। अब जरा देखो, ये डाई हाइब्रिड क्रॉस हमारा काम कैसे करेगा? देखो डाई हाइब्रिड क्रॉस के लिए बड़ा सिंपल सा फंडा है, ठीक है? तो यहाँ पे एक चीज आपका थोड़ा ध्यान रखना है आप सभी को कि डोमिनेटिंग फैक्टर यहाँ पे कौन सा है, कौन सा नहीं है। तो हमारे पास जो डोमिनेटिंग एलील है वो देखो, डोमिनेंट है येलो राउंड, रिसेसिव है ग्रीन एंड रिंकल्ड, राइट। तो अब आपके ये डोमिनेंट है, ये रिसेसिव है, ये आपके पेरेंट है, ठीक है। तो आपका डिनोट कर लेते हैं कि वाई का येलो जो डिनोट करेगा वो है आपका बड़े वाई, और राउंड जो करेगा वो बड़े आर, ग्रीन को जो डिनोट करेगा वो छोटा वाई, और रिंकल्ड को जो डिनोट करेगा छोटा आर, ठीक है। यानी अगर मैं इनको लिखूं एक तरीके से तो ये इस तरीके से आ जाएगा वाई वाई बड़ा आर, वाई वाई बड़ा छोटे आर. आपस में इनका कराऊँगी मैं कॉम्बिनेशन, इनका आपस में क्रॉस कराऊँगी, तो चलो क्रॉस करा लेते हैं इनका, Y Y R R into में वाई वाई आर आर. अब यहाँ से देखो, क्योंकि दो फीचर है, दोनों फीचर्स के लिए एक एक क्रोमोसोम आएगा। दो फीचर्स है, एक ये कलर एक शेप, दोनों के लिए गैमीट जब बनेगा तो एक एक चीज दोनों में से आएगी। यहाँ पे दोनों बड़े वाई है तो कोई भी आ जाओ आएगा बड़ा ही, यहाँ से या दोनों बड़े हैं तो आएगा are he, why are into में यहाँ पे छोटा वाई आएगा और यहाँ से छोटा आर आ जाएगा, ठीक। ये आपस में आपके ये गैमीट बनेंगे और जब ये गैमीट से आपका हाइब्रिड बनेगा तो वो कुछ इस तरीके का बनेगा। अब देखो यहाँ पे डोमिनेटिंग कौन सा है, वाई, तो यानी कलर कैसा हो जाएगा यहाँ पे, येलो। Are कौन डोमिनेटिंग कौन है शेप में, आर राउंड, तो आपका कैसा हो जाएगा ये राउंड। यानी हमारे पास यहाँ पे इन पेरेंट के क्रॉस से जो F1 प्रोजेनी ये हमारी बनी है, ये F1 प्रोजेनी कैसी बनी है, राउंड, येलो और राउंड, यानी कि हमारी पेरेंट जैसी दिखने के अंदर, ठीक है। दिखने के अंदर ये पेरेंट जैसी है, बट एक्चुअल में जीनोटाइप हल्का सा हमारा यहाँ पे डिफरेंट हो जाता है। अब इसकी हमको करनी है क्रॉसिंग, ये जो हमारा बना है वाई वाई आर आर, इसकी क्रॉसिंग बननी है। अब अब यहाँ पे इनका क्रॉस कराएँगे, चलो इनका क्रॉस करा लेते हैं, that is Y Y R R Y Y R R. अब यहाँ पे पॉसिबिलिटी देखो, पॉसिबिलिटी नंबर वन कि यहाँ से आपका ये वाला वाई आ जाए, पॉसिबिलिटी नंबर टू यहाँ से आपका ये वाला वाई आ जाए।
ठीक है। और पॉसिबिलिटी सेकंड जो और हो सकती है, ये वाला भी, ये वाले भी तो इसी के साथ उठ के आएंगे, है ना। हो सकता है इस बड़े वाई के साथ आपका बड़ा आर आ जाए, और हो सकता है बड़े वाई के साथ छोटा आर आ जाए, और हो सकता है छोटे वाई के साथ बड़ा आर और छोटे ही वाई के साथ छोटा आर आ जाए। यानी ये जो चार पॉसिबिलिटी हैं, ये चार पॉसिबिलिटी क्योंकि ये सेम है दोनों के दोनों, तो ये इधर भी बनेंगी और इधर भी बनेंगी, ठीक है। इधर भी सेम बनेगा, इधर भी सेम बनेगा, क्योंकि एक ही जैसे प्लांट है यहाँ पे ये, ठीक है। अब हमको तो नहीं पता ना यहाँ से कौन सा आया, यहाँ से कौन सा आया, कोई किसी के साथ भी मिक्स कर जाता है। तो हम यहाँ पे सहारा लेते हैं पुन्नेट स्क्वायर का। I think Punnett square से हर कोई वा, वाकिफ होगा कि हमारा इस तरीके से पुन्नेट स्क्वायर बनाते हैं, जहाँ पे सभी पॉसिबिलिटीज हम निकाल लाते हैं। हमारे जो चार पॉसिबल गैमीट बने थे, ये जो हमारे चार पॉसिबिलिटी बनी थी, इनको हम अलाइन अप कर देते हैं इस तरीके से कि एक बार इधर और एक बार इधर, ठीक है। जब हम टोटल यहाँ पे निकालते हैं, I think ये तो हम क्योंकि वन शॉट कर रहे हैं, हमको अच्छे से पता है कि रिवीजन हमारा चल रहा है, सबको मालूम होगा किस तरीके से करेंगे। इधर से भी लिखेंगे, इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी, ऐसे ऊपर नीचे दोनों तरफ से हम लिखते चलते हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि जब हम पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट करके देखेंगे कि हमारे पास नौ ऐसे शीड हैं जो कि हमारे येलो इन कलर है, तीन ऐसे हैं जो ग्रीन इन कलर है एंड राउंड है, तीन ऐसे हैं जो येलो रिंकल्ड है और एक ऐसा है जो ग्रीन रिंकल्ड है। देखो अब यहाँ पे हमारे पास तो पहले टोल ड्वार्फ टोल ड्वार्फ कर रहे थे, बट यहाँ पे अब की बार हमारे पास टोल ड्वार्फ की कंडीशन तो थी नहीं, दो दो थे। हमने तो ये पढ़ा था येलो तो राउंड था, बट हमारे पास तो येलो रिंकल्ड भी निकला। हमारे पास तो ये था ग्रीन रिंकल्ड था, बट हमारे पास ग्रीन राउंड भी निकला। इसका मतलब यह है कोई भी गैमीट किसी के साथ भी आपका आ सकता है, और इसी को हम कहते हैं क्या, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। इसी को क्या कहते हैं, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट इसको कहते हैं कि जब हमारे गैमीट सेग्रीगेट होते हैं तो वो आपके इंडिपेंडेंटली होते हैं। कोई ये नहीं कहेगा भाई देखो मैं ऐसे थे ना, हम तो पहले ऐसे थे, तो हम यहाँ से हम जो बच्चा बनाएंगे वो आपका येलो या फिर राउंड ही बनाएंगे, कोई ज़रूरी नहीं होता है। ये वाला वाई छोटे वाले आर के साथ भी पेयर कर सकता है और ये वाला आर छोटे वाले वाई के साथ भी पेयर कर सकता है। तो गैमीट के अंदर किसी भी तरीके की अटैचमेंट नहीं है, सारा का सारा सेपरेशन है। ये चीज आप याद रखोगे और यही चीज है इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। आपका सेग्रीगेशन क्या था, अलग होना, गैमीट अलग होएंगे ही होएंगे। सेकंड ने क्या कहा, अलग होएंगे बट इंडिपेंडेंटली होएंगे और कोई किसी के साथ भी पेयर कर जाएगा, कोई जरूरी नहीं है कि वाई बोलेगा भाई तू ब-, मैं बड़ा वाई हूं तो तेरे को छोटे बड़े आर के साथ ही रहना पड़ेगा, ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है। कोई भी गैमीट किसी के साथ भी आ सकता है।
ये हमारा था डाई हाइब्रिड क्रॉस और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम का क्वेश्चन है ये, एग्जाम के अंदर बहुत ज़्यादा आ, आ जाता है ये, ठीक है, ज़्यादातर आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं इसको लिख देती हूँ, बल्कि सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला आंसर ये है। ये क्रॉस आपको आ गया होगा तो इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ से हमारे पास दो टर्म और आते हैं, एक तो टेस्ट क्रॉस होती है, एक आपका आता है बैक क्रॉस। टेस्ट क्रॉस क्या होता है, मान लो हमको कोई भी एक्स वाई जेड हमको प्लांट दे दिया और हमको कह दिया गया है, हमको बताइए जी इसके हाइट क्या होगी, ये कैसा वाला जीनोटाइप है। हमको अगर ये जानना है कि कोई भी जीनोटाइप हेटेरोजाइगस है या होमोजाइगस है, यानी डबल टी वाला है या ये वाला है, कौन सी कंडीशन है, होमो या हेट्रो, उसके जीनोटाइप को जानने के लिए जब हमको क्रॉस करना हो तो हम क्या करते हैं, उस प्लांट का क्रॉस करा देते हैं रिसेसिव पेरेंट के साथ। और जब हम रिसेसिव पेरेंट के साथ करेंगे तो वहां पे अगर कोई डोमिनेंट एलील होगा तो अपनी डोमिनेंसी दिखाएगा और वहां से हम टेस्ट कर लेंगे कि हाँ जी क्या चीज़ हमारी है, किस तरीके का हमारा यहाँ पे प्लांट है। तो ये जनरली हमारी प्लांट की हेट्रोजाइगोसिटी या होमोजाइगोसिटी किस तरीके की जाइगोसिटी है ये जानने के लिए होता है। और always it is always done with recessive plant, right. Next is back cross. Back cross का मतलब कुछ नहीं है, हमारा पेरेंट है, एफ वन है, एफ टू है, ठीक है। अगर मैं इन दोनों का क्रॉस करा दूं तो that is back cross, इन दोनों का क्रॉस करा दूं that is back cross, यानी कि हमसे एक जनरेशन पीछे इन्हीं के पेरेंट के साथ अगर क्रॉस कर दिया जाए that is back cross, right right. चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है अभी क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance. देखो यहाँ पे कुछ चीजें हैं, ये पढ़ने से पहले कुछ चीजें हैं ये जान लो। जैसे कि हम मेंडल के एक्सपेरिमेंट की बात करें, मेंडल के वर्क की बात करें, ये मेंडल का वर्क जो है रिकग्नाइज नहीं हुआ है ना, ये रिकग्नाइज नहीं हुआ, उसके पीछे बहुत सारे रीजन थे। पहला रीजन था कम्युनिकेशन। उस टाइम पे देखो, आज के टाइम पे क्या है ना कि आप लोगों ने सेशन को देखा, फटाफट से शेयर कर दिया, दोस्तों को बता दिया कि सोनिया मैम पढ़ा रही हैं, जल्दी से आ जाओ, है ना, गूगल पे शेयर, इंस्टाग्राम पे शेयर कर दिया, व्हाट्सएप पे शेयर कर दिया। पहले तो भैया ये कम्युनिकेशन का कोई साधन ही नहीं था। जब कम्युनिकेशन का कोई साधन नहीं था तो चीजें पहुंच नहीं पाई। दूसरा, उन्होंने एक ऐसी पब्लिकेशन, एक ऐसा जगह पे आप बोलो एक आर्टिकल जहां पे उन्होंने डाला वो ज्यादा जो है भाई सिद्ध सी नहीं थी, मतलब कि ज्यादा फेमस सी आर्टिकल नहीं थी वो, ठीक है। हम बोलते हैं मैगजीन, जिस मैगजीन के अंदर उन्होंने लिखा तो वो कुछ ज्यादा क्या नहीं थी, फेमस नहीं थी, ठीक है। तीसरा टाइम, क्योंकि उन्होंने मैथ यूज किया था तो वहां पे थोड़ी नेग्लिजेंसी मिल गई थी उनको, ठीक है। अब चलो ये तो ठीक है, अब इन्हीं के वर्क को रीडिस्कवर किया गया, इन्हीं के काम को रीडिस्कवर किया। रीडिस्कवर कवर करने वाले कौन थे? रीडिस्कवर करने वाले थे हमारे तीन महाशय, जिनका नाम क्या है यहाँ पे मिल जाए तो कहीं पे, चलो नहीं है तो मैं बता देती हूँ।
इन्हीं के वर्क को रीडिस्कवर किया, मेंडल के वर्क को रीडिस्कवर किया। कौन कौन थे? स्मार्क, स्मार्क ने, एवरी ने, मैकार्टी ने, ठीक है। इन्होंने क्या किया, इसको रीडिस्कवर किया। और जब इन्होंने रीडिस्कवर किया, इन्होंने बताया कि हाँ जी ऐसा कोई जन है जिन्होंने एक बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट करा है और जो कि सही भी एक्सपेरिमेंट है, तो वहां पे ये चीजें आ गई कि अच्छा ऐसा कुछ है तो भाई हम ट्राई करके देख लेते हैं। मेंडल साहब ने प्लांट में किया था, हम एनिमल में करके देख लेते हैं। तो वहां पे सबसे पहले आते हैं सटन और बावरी। सटन और बावरी यूज करते हैं हमारा, ठीक है, यूज करते हैं हमारे एक, अ, एनिमल सेल्स को। वहां पे वो चीज देखते हैं, पूरा एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं, बोलते हैं हाँ जी बिल्कुल सही कह रहे थे। बट वहां पे वो एक चीज बोलते हैं कि जो हमारे मेंडल थे ना, मेंडल हमारे को बार बार एक चीज बोलता था कि factor, there is a factor जो रिस्पॉन्सिबल है डोमिनेंसी के लिए, एक फैक्टर जो कि रिसेसिव है। उन्होंने वहां पे एलील वर्ड नहीं यूज किया, तो यहाँ पे वो फैक्टर था, इसी को जीन बोल दिया, किसके द्वारा, आपके सटन और बोवरी के द्वारा, ठीक है। और उन्होंने भी सेम चीज बोली कि जिस समय पे हमारा मियोसिस होता है तो मियोसिस होते समय क्रोमोसोमल की क्रॉसिंग ओवर होती है, तो मतलब करेक्टर जो है, ट्रेट जो है, गैमीट हमारे इधर उधर हो जाते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से ये वेरिएशंस निकल के आ रही है, और उसी को उन्होंने कहा क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance, ठीक है। अब यहां से नेक्स्ट हमारे पास आ जाते हैं मॉर्गन। मॉर्गन भी क्या करते हैं, फ्रूट फ्लाई लेते हैं, फ्रूट फ्लाई का क्रॉस कराते हैं, जिसका नाम था ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर। इसके ऊपर एक मार्क्स का, इसके ऊपर एक नंबर का क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। ये क्या देखते हैं, जैसे कि ये आपका कुछ, अ, यही क्यों लिया, रीजन यही ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर क्यों लिया। पहली बात तो ये लैब के अंदर पॉसिबल था कि लैब के अंदर बन जाए। दूसरी चीज ये भी पॉसिबल था कि जो इसके बच्चे थे, बेबीज थे, वो बहुत ज्यादा मैक्सिमम इन नंबर था, मैक्सिमम इन नंबर था। तीसरी चीज क्या थी इनके साथ, तीसरी चीज ये थी कि इनके पास भी ऐसे फीचर्स थे जो कि अलग से ही पहचान में आ जाते थे कि ये मेल का है, ये फीमेल का है, राइट, ये मेल का है और ये फीमेल का है। और इनके कुछ ऐसी चीजें थी, मैं बताती हूँ, जब इन्होंने एक्सपेरिमेंट करा तो इन्होंने देखा कि कुछ फीचर्स स्पेसिफाइड हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं येलो बॉडी, येलो बॉडी और वाइट आई, ये दोनों ऐसा ही मिलेगा। अगर वहां पे येलो बॉडी है तो ये मान लो वो वाइट आई भी है। अगर आपकी वो बॉडी ब्राउन आई है, ब्राउन आई, ब्राउन बॉडी है तो आपकी जो आई है वो रेड होगी। ये भी स्पेसिफाइड उन्होंने बोल दिया कि भाई यहाँ से सटन और फिर मॉर्गन जो है, मॉर्गन एक नई टर्म देते हैं लिंकेज। वो कहते हैं जैसे भी हम क्रॉसिंग ओवर करते हैं तो क्रॉसिंग ओवर के टाइम पे थोड़ा सा क्रोमोसोम का रीजन जाता है और इस क्रोमोसोम रीजन के अंदर बिल्कुल पास पास वाले जो एलील हैं वो साथ में जाते हैं। जैसे कि मैं कहूँ ये वाला रीजन, यहाँ पे एक दो तीन चार, जितना कम इन दो एलील्स के बीच में डिस्टेंस होगा उतना ही ज्यादा ये टाइटली फिजिकल रूप से अटैच्ड होंगे, जिसको हमने कहा लिंकेज। और ये लिंकेज बहुत कम चांस है, जिसकी जितनी ज्यादा लिंकेज होता है, जितना कम डिस्टेंस एलील के बीच में होता है, उन दोनों का क्रॉसिंग ओवर के टाइम पे उतना ही दूर जाने का कम चांस होता है। और हमारा जब क्रॉसिंग ओवर होके किसी और क्रोमोसोम की बाजू हमारे सर पे लग जाती है तो उसको हम कहते हैं रिकॉम्बिनेशन, नया डीएनए का आ जाना, ठीक है। और जब लिंकेज ज्यादा होती है तो रिकॉम्बिनेशन के चांस ऑटोमेटिकली कम हो जाते हैं, ठीक है। हाँ, अब देखो इन्होंने सेम चीज मॉर्गन ने हाइब्रिडाइज की, yellow body white eye female, brown body red eye male. और जब उनकी एफ वन प्रोजेनी देखी तो उन्होंने देखा कि ये जीन तो अलग हुए ही नहीं, ये जीन अलग हुए ही नहीं। रीजन इसके पीछे लिंकेज, लिंकेज, यहां से लिंकेज टर्म आई, ठीक है। फिर हमारे पास एक टर्म आती है प्लियोजेनिक Inheritance. प्लियोजेनिक Inheritance क्या होती है? देखो दिख रहा होगा आपको, सॉरी पॉलीजेनिक। पॉली का मतलब क्या होता है? मैनी। जेनिक का मतलब जीन, यानी आपको बहुत सारे जीन चाहिए एक तर, एक करेक्टर को क्या करने के लिए, डिसाइड करने के लिए, ठीक है। यानी जब एक ट्रेट बहुत सारे जीन से कंट्रोल होने लगे तो उसको हम कह देते हैं पॉलीजेनिक ट्रेट, राइट। जैसे कि हमारी स्किन ए बी सी तीन जीन से होती है। अगर मान लो ये हमारे जीन डोमिनेंट है तो वहां पे हमारा कलर डार्क हो जाता है ऑटोमेटिकली। मान तो लो ये रिसेसिव है तो ये यहाँ पे लाइट कलर हो जाता है ऑटोमेटिकली, ठीक है। जितनी ज्यादा डोमिनेंसी बढ़ती जाएगी उतनी ज्यादा डार्क कलर होता जाएगा। जैसे कि वहां से देखो है ना, वहां पे सी सी भी आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो बस दिखाने के लिए कि वहां पे कोई डोमिनेंट नहीं, सब रिसेसिव है तो बिल्कुल गोरी है। एक आ गया, एक बी बड़ा हो गया, एक ए बड़ा हो गया, डोमिनेंसी एक बढ़ गई, एक एलील डोमिनेंट हो गया, हल्का सा डार्क कलर हो गया। उसके बाद दो आपके डोमिनेंट हो गए, दो एलील डोमिनेंट हो गए और डार्क हो गया। जब आपके पास तीन तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, तीन एलील डोमिनेंट हो गए तो और ज्यादा डार्क कलर हो गया, और जब सारे ही डोमिनेंट हो गए तो बिल्कुल ब्लैक कलर हो गया, राइट। यानी डोमिनेंसी के साथ साथ आपका डार्क, डार्क कलर जो है होता जाता है, ठीक है। और यहाँ से एक अलग ही तरीके का मिक्सचर आपका बनता है। देखो आपके डिफरेंट डिफरेंट शेड्स है, ये किसके हिसाब से बन रही है? देखो वहां पे छह आपके गोल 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 ये है, ये छह क्या है? ये आपके छह एलील है, जितनी ज़्यादा डोमिनेंसी, देखो आपका जो ब्लैक दिख रहा होगा ये बिल्कुल ब्लैक, यानी सारे डोमिनेंट, देखो कि पाँच ब्लैक एक वाइट है, सारे एक आपका थोड़ा लाइट कलर हो गया, यानी डोमिनेंसी के अकॉर्डिंगली आपका कलर चीज जो है डिसाइड होता है। नेक्स्ट इज प्लियोट्रॉपी। प्लियोट्रॉपी का मतलब होता है प्लियोट्रॉपी, जैसे हमने पहले पढ़ा था ना, एक करेक्टर मैनी जीन, अब उल्टा कर दो, मैनी करेक्टर एक जीन। जैसे कि एग्जांपल के लिए प्लियोट्रॉपिक जीन में हमारे पास जो है भाई एक डिजीज होता है फिनाइल कीटोनूरिया, इसका बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है। फिनाइल कीटोनूरिया जो आपका डिजीज है वो होता क्या, ये म्यूटेशन की वजह से होता है, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास एक जीन होता है, एक जीन होता है, ध्यान से सुनना मेरी बात को, यहाँ पे हमारे पास भैया एक जीन होता है, ये जीन एक प्रोटीन बनाएगा, ये प्रोटीन यहाँ पे बन रहा है एक एंजाइम, और ये जो एंजाइम बन रहा है ये एंजाइम है फिनाइल एलेनाइन हाइड्रोक्सिलेज। इसका काम क्या है फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज का? इसका काम है ये भैया कि एलेनाइन को, एलेनाइन को, फिनाइल एलेनाइन को कन्वर्ट कर देना टायरोसिन में, टायरोसिन में। मान तो लो कि ये जेनेटिक जो है डिफेक्ट हो गया, इसके अंदर कोई क्या आ गई, म्यूटेशन हो गई, म्यूटेशन हो गई तो प्रोटीन के अंदर म्यूटेशन आ गई, एंजाइम के अंदर म्यूटेशन आई, तो हमारा फिनाइल एलेनाइन नहीं बनता है, यहाँ पे कुछ एक नया, एक नया एंजाइम बन जाता है जो कि इस फिनाइल एलेनाइन को फिनाइल पायरुविक के अंदर चेंज कर देता है। होना किसमें था, टायरोसिन, हो गया किसमें, फिनाइल पायरुविक में। रीजन क्योंकि म्यूटेशन आ गई है यहाँ पे। अब देखो फर्क क्या पड़ेगा, टायरोसिन बहुत सारी चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, जैसे कि हमारी mental growth, skin pigmentation, mental retardation, reduction in hair. जैसे ही हमारा वो फिनाइल पायरुविक बनेगा वो हमारे ब्रेन में जाके जमा हो जाएगा और दूसरे फीचर्स को अफेक्ट करेगा और आपका क्या कर देगा, पूरी बॉडी में चेंज ला देगा। तो इसको हम कहते हैं फिनाइल कीटोनूरिया। और ये प्लियोट्रोपिक एग्जाम्पल है कि जैसे एक जीन के अंदर म्यूटेशन होने से बहुत सारे करेक्टर हमारे क्या हो जाते हैं, अफेक्ट हो जाते हैं। That is example of pleiotropy, single gene many traits. ठीक, चलो इसका चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, मैं पानी पी लेती हूँ, दो बूंद पानी की। चलिए क्लियर है? अगर there is any doubt then comment down, ठीक है, आगे चलो। अब हमारे पास आ जाता है सेक्स डिटर्मिनेशन की, भाई सेक्स डिटर्मिनेशन यानी कि हमारा आ, मेल कैसे है, फीमेल कैसे है, हमको ये बताना है भाई हमारा मेल है ये या ये हमारा फीमेल है। तो हमारे अंदर बड़ा सिंपल सा होता है सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए, इसके लिए भी हमारे पास जो है दो क्रोमोसोम होती हैं, ठीक है। जैसे कि मैं बात करूं आपके ह्यूमंस में, जैसे कि मैं बात करूं आपके ह्यूमंस में, ह्यूमंस के अंदर अगर आपका फीमेल है तो एक्स एक्स होगा, मेल है तो एक्स वाई होगा। ऐसे ही बात कर लो इंसेक्ट की, ठीक है, फीमेल है तो एक्स एक्स होगा और एक मेल होगा तो वहां पे सिर्फ एक एक्स क्रोमोसोम होता है, दूसरा गायब होता है, यहाँ पे जीरो हम लिख देते हैं, ठीक है। मान तो लो यहाँ पे आपकी बात हो रही है किसकी, पिकॉक की, पीहैन की, या नॉर्मल कॉक और हैन की। तो यहाँ पे फीमेल के पास होता है जेड डब्ल्यू और यहाँ पे इसके पास होता है जेड जेड, ठीक है। अब हमको यही चेक करना होता है कि कौन से वाला क्या है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे इंसेक्ट की बात देखोगे तो इंसेक्ट के अंदर जो फीमेल होगी, फीमेल के अंदर जितना क्रोमोसोम होना चाहिए उससे एक लेस, एक लेस आपके किसके अंदर हो जाएगा, मेल में हो जाएगा। तो कई बार मान लो कोई इंसेक्ट है जिसके अंदर 32 क्रोमोसोम है, है ना, मेल के अंदर कितने होंगे, 31, क्योंकि एक गायब है वहां से, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज देखो आप सभी, आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे आपके पास एक्स वाई है मेल के अंदर, यानी दोनों के दोनों हेट्रो कंडीशन में है एलील, तो इसको हम बोलते हैं मेल हेट्रोगैमिटी, मेल हेट्रोगैमिटी, यानी कि जो हमारे गैमीट्स हैं मेल्स के अंदर वो दोनों डिफरेंट हैं। अब यहाँ आ जाओ फीमेल हेट्रोगैमिटी में। अब हमारा जो इंसेक्ट आपका पिकॉक या पिहैन था, यहाँ पे फीमेल के अंदर अलग-अलग तरीके के एलील हैं, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, फीमेल हेट्रोगैमिटी। हेट्रोगैमिटी का मतलब है दोनों एलील जो है अलग-अलग होंगे, एक जेड है तो एक डब्ल्यू, एक एक्स है तो एक Y, different different heterogamety. Male में मिले जैसे ह्यूमंस तो मेल हेट्रोगैमिटी, फीमेल में मिले जैसे पिकॉक तो आपका female heterogamety, simple as that. अब यहां से कुछ हमारी चीजें आ जाती है जैसे कि sex determination in honey bee. Parent देखो फीमेल के पास 32 होते हैं और मेल के साथ 16 क्रोमोसोम। How? क्योंकि मेल जो हमारा यहाँ पे बनता है वो पार्थिनोजेनेसिस से बनता है, पार्थिनोजेनेसिस से बनता है, ठीक है। फीमेल का क्रोमोसोम होगा, सेक्स सेल होंगे, मियोसिस होगा, 16 16 में डिवाइड कर जाएगा। अगर तो मान लो ये एक गैमीट, एक गैमीट ऐसे कैसे विदाउट फर्टिलाइजेशन हो जाए, तो ये क्या हो जाएगा हमारा? मेल के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। बट यहीं पे अगर आपका ये 16 वाला इधर से मेल के 16 वाले गैमीट के साथ, क्योंकि माइटोसिस से बनाती है, तो यहाँ पे फीमेल 32 बन जाएगी हमारी। यानी कि हमारा मेल जो बन रहा है फीमेल के एक गैमीट से बन रहा है जिसके अंदर 16 क्रोमोसोम है, सो is that male के अंदर 16। अब जब मेल के अंदर गैमीट बनेंगे तो मियोसिस नहीं होता, सिर्फ मायोसिस होगा, तो उसके गैमीट के अंदर भी 16 होगा क्योंकि रिडक्शन हुआ ही नहीं है। तो इसका गैमीट 16 वाला, उधर से मियोसिस वाला फीमेल वाला 16 वाला, और मिलके बना गया हमारी 32 वाली फीमेल। सिंपल। हम क्विक रिव्यू ले रहे हैं यहाँ पे। ह्यूमन का पता है, एक्स एक्स है तो लड़की, एक्स वाई है तो लड़का। आगे आ जाते हैं म्यूटेशंस। देखो अगर मैं म्यूटेशंस की बात करूं बेटा, तो म्यूटेशंस जो है बड़ी ही टेढ़ी खीर नहीं है, हल्की सी है। म्यूटेशन का मतलब होता है ऑल्टरेशन इन डीएनए, यानी कि किसी भी तरीके से हमारे डीएनए के सीक्वेंस के अंदर क्या जाना, चेंज आ जाना, that is called mutation, that is called mutation. ये म्यूटेशन ये हो सकता है कि हमारे क्रोमोसोम के अंदर या तो थोड़ा सा सीक्वेंस ऐड हो जाए या हट जाए, लॉस हो जाए तो कह देंगे डिलीशन, गेन हो जाएगा तो कह देंगे इंसर्शन या फिर डुप्लीकेशन, ठीक है। और जब कोई भी चीज आप इंसर्ट या फिर घटाओगे या बढ़ाओगे तो वहां पे चेंज आ जाते हैं, ठीक है, और जिसको हम बोलते हैं एबनॉर्मेलिटी और एब्रेशन, ठीक है। और जब अगर मैं बात करूं, जब हमारा पूरा फीचर, हमारा पूरा शरीर ही इससे चेंज हो जाए तो उसको हम कहेंगे शरीर नहीं, बल्कि आप कह लो कि भैया इससे जैसे हमारा डीएनए के अंदर लॉस होगा या फिर ऐड होगा तो इससे फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन होंगी, यानी एक तरीके से फ्रेम ही हमारा चेंज हो जाता है, राइट। चलो अब हमारे पास आ जाता है पेडिग्री डिसऑर्डर। ये जितनी भी म्यूटेशंस होती हैं, जेनेटिक म्यूटेशंस होती हैं, उनको पता करने के लिए एक पेडिग्री एनालिसिस होता है। पेडिग्री एनालिसिस का मतलब होता है कि <clears throat> किसी भी फैमिली की हिस्ट्री जान लेना, उस फैमिली के अंदर क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स नहीं है, ये सारी चीज़ें हम किससे जानते हैं, पेडिग्री एनालिसिस से जानते हैं। और इसके पीछे एक फ़ायदा ये होता है कि अगर मान लो आगे आने वाली जनरेशन के अंदर कोई प्रॉब्लम होनी है तो उस प्रॉब्लम को हम कर लेंगे सॉल्व, उसको हम दबा देंगे, सप्रेस कर देंगे, या फिर जो भी उसका पॉसिबल ट्रीटमेंट हो पाएगा ट्रीटमेंट ले लेंगे अगर कोई क्योरेबल डिजीज हमारी होगी तो। ये हमारा जेनेटिक डिसऑर्डर को पता करने के लिए पेडिग्री एनालिसिस होता है, किसी की भी फैमिली हिस्ट्री को देखना। अब बात आती है हमारे जेनेटिक डिसऑर्डर्स की। अब दो तरीके के डिसऑर्डर्स हैं, एक मेंडल वाले, एक हमारे क्रोमोसोमल वाले। मेंडल वाले वो होते हैं जहां पे सिंगल जीन म्यूटेशन होती है, ठीक है, सिंगल जीन म्यूटेशन होती है, और ये जनरली एक ही सेम लाइन में अंदर होगी, यानी फीमेल के अंदर है तो फीमेल के अंदर ही होगा, मेल के अंदर है तो मे-, मेल के अंदर ही जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं होगा हर किसी के पास हो जाएगा, ठीक है। क्रोमोसोमल में क्या हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे हमारे पास एक, एक या एक से ज्यादा क्रोमोसोम ही गायब हो जाएंगे, क्या हो जाएगा? एक या तो क्रोमोसोम या एक से ज़्यादा क्रोमोसोम गायब हो जाएँगे। एक तो आपका क्रोमोसोम है, इतने वाले पोर्शन में गड़बड़ हो तो that is Mendelian, और इसके अंदर पूरे के अंदर गड़बड़ हो तो that is chromosomal, that is chromosomal. ठीक है, चलो अब वन बाय वन कर लेते हैं बात। जैसे कि क्रोमोसोमल डिसऑर्डर मैंने अभी भी बताया है ना, क्रोमोसोमल है तो यानी कि हमारा क्रोमोसोम का लॉस हो जाएगा या गेन हो जाएगा, जिसको हम कहेंगे एन्यूप्लॉइडी कहेंगे। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए डाउन सिंड्रोम जिसके बारे में पढ़ेंगे, जिसके अंदर एक एक्स्ट्रा कॉपी आ जाती है ट्वेंटी वन क्रोमोसोम की। टर्नर सिंड्रोम जहाँ पे एक का लॉस हो जाता है। ठीक है, आपका यहाँ पे नॉर्मली होता क्या है, हमारे पास जब सेल डिवीजन होता है, हमारा न्यूक्लियस डिवाइड करता है तो साइटोप्लाज्म होता है, साइटोकाइनेसिस होता है। ये साइटोकाइनेसिस अच्छे से नहीं हो पाता है जब टीलोफेज आ जाता है। ठीक है, और जिसकी वजह से जब हमारा साइटोकाइनेसिस अच्छे से नहीं हो पाएगा तो एक ही सेल के अंदर हमारे न्यूक्लियस ज्यादा हो जाते हैं, न्यूक्लियस ज्यादा हो जाएगा तो आपका क्रोमोसोम ऑटोमेटिकली ज्यादा हो जाता है, जिसकी, जिसको हम कहते हैं पॉलीप्लॉइडी। और ये जो है आपकी ज्यादातर प्लांट्स के अंदर ही देखने को मिलती है पॉलीप्लॉइडी वाली, यानी एक से ज्यादा वाली कंडीशन जो है आपके प्लांट्स में ही देखने को मिलेगी। अब हमारे फीचर्स के नाम है जहां पे हमको पढ़ना है haemophilia, cystic fibrosis, sickle cell anaemia, phenylketonuria, thalassaemia, ये हम मेंडल में पढ़ेंगे, ये क्रोमोसोमल में पढ़ेंगे, राइट। अब चलो जल्दी से यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले आ जाता है कलर ब्लाइंडनेस। कलर ब्लाइंडनेस क्या होता है? देखो हमारी आंखों के अंदर ना दो तरीके के सेल है। क्या है हमारी आंखों के अंदर दो तरीके के सेल है। हमारी रेटिना में दो तरीके के सेल है, cone cell, rod cell. Cone cell day के लिए होते हैं, रोड सेल नाइट के लिए होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जो कॉन सेल डे वाले हैं ये कलर भी दिखाते हैं, क्योंकि रंग हम दिन में ही देखते हैं, अंधेरे में किसको रंग दिखता है, सही कह रही हो? तो यहाँ पे होता क्या है ना बेटा, कलर ब्लाइंडनेस के अंदर हमारे पास सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर होता है। रिसेसिव डिसऑर्डर का मतलब है कि अगर दोनों क्रोमोसोम पे होगा, अगर होमोजाइगस कंडीशन है, होमोजाइगस कंडीशन पे अगर दोनों एलील्स के ऊपर वो आपका डिफेक्ट हो तो ही हमारा वो माना जाएगा, ठीक है, नहीं दूसरे वाला उसको सप्रेस कर देगा। तो हमारे कलर ब्लाइंडनेस के अंदर यही होता है कि हमारे पास एक क्रोम जीन होता है जो कि एक्स क्रोमोसोम के ऊपर होता है और उसका काम होता है कलर दिखाना, उसका काम होता है रेड कलर, रेड और ग्रीन कलर के बीच में डिफरेंशिएट करना, और वो आपका जीन है नहीं तो यानी रेड ग्रीन को आप डिफरेंशिएट नहीं कर सकते हो, तो व्यक्ति को रेड और ग्रीन एक ही कलर दिखाई देता है, उनके बीच में अलग-अलग नहीं कर पाता है। ज्यादातर ये रोग आदमियों के बीच में होता है, क्योंकि मैंने अभी भी कहा कि ये आपका एक्स क्रोमोसोम पे होता है। अगर ये मान लो महिला के ऊपर है तो यहाँ पे भी आपका कलर ब्लाइंडनेस का हो डिफेक्ट और यहाँ पे भी हो, और जनरली दोनों के अंदर डिफेक्ट नहीं होता, एक के अंदर ही ज्यादा पाया जाता है। तो इस कंडीशन के अंदर अगर हो फीमेल के अंदर तो, तो वो इन्फेक्ट हो जाएंगी, बट अगर वहां पे किसी तरीके से एक के ऊपर कलर ब्लाइंडनेस वाला जीन हो तो उसको हम कहते हैं कैरियर, कि आगे से ऐसे वाला जो क्रोमोसोम है आगे तो पास हो जाएगा बट अगर मैं यहाँ पे बात करूँ किस चीज की, यहाँ पे मैं बात करूँ तो ये इन्फेक्टेड नहीं है, क्योंकि आदमी है X Y, X X heterogamety है, है ना, अलग अलग, अ, एक्स का अलग सीन होता है, वाई का एक अलग सीन होता है। अगर इसके अंदर भी डिफेक्ट है तो वो यहाँ पे एक्सप्रेस करेगा वाई एक्स के अंदर, तो इसीलिए आदमी जो होते हैं ज्यादातर कलर ब्लाइंड है, और हालाँकि फीमेल जो है बहुत कम परसेंटेज पे कलर ब्लाइंड है, ठीक है। अब चलो यहाँ पे मैं बात करूँ तो आपका कलर ब्लाइंड मैंने बोला कि आपका मेल के अंदर होता है, तो मेल के अंदर एक एक्स क्रोमोसोम है, फीमेल के अंदर दो है, ठीक है, तो आपका मेल के अंदर ज्यादा होता है, सिंपल। चलो अब यहाँ पे बोला है कि भैया हमारे पास मान लो कोई एक ऐसा बेटा एक वीमेन का जो कि आपका कैरी करती है जीन को, जिसके एक एक्स क्रोमोसोम के ऊपर कलर ब्लाइंडनेस है, तो वहां पे 50% चांस होता है कि उसका जो बेटा होगा कलर ब्लाइंड होगा, बट वो उसकी मम्मी खुद कलर ब्लाइंड नहीं होती, वो कैरियर होती है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे इस कंडीशन के अंदर हमारी उसकी बेटी कभी भी कलर ब्लाइंड नहीं होगी, वो नॉर्मल होगी, ठीक है, कभी भी कलर, कलर, कलर ब्लाइंड नहीं होगी। जब तक उसके फादर कलर ब्लाइंड नहीं होते हैं तो लड़की कलर ब्लाइंड होनी मुश्किल होती है, ठीक है। लड़की हमेशा जब भी कलर ब्लाइंड होती है जब फादर मदर दोनों कलर ब्लाइंड हो, नहीं तो अनटिल अनलेस नहीं पॉसिबल है। चलो next is our haemophilia. Haemophilia एक ऐसा रोग है जहां पे अगर हमारे शरीर पे छोटा सा भी कट लग जाता है तो वहां से खून बहता रहता है, और ये हमारा जो होता है एक तरीके का सेक्स लिंक्ड डिजीज होता है, सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज होता है, वही अगर दोनों के ऊपर प्रेजेंट है तो ही होगा। ज्यादातर ये यहाँ पे कैरियर वही उसके जैसे ही फीमेल हमारी कैरियर होती है, ज्यादातर मेल प्रोजेनी के अंदर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो ऐसा क्या एक हमारे पास फैक्टर होता है जिसको हम कहते हैं ब्लड क्लोटिंग फैक्टर, प्लेटलेट्स, वो नहीं होती है इंसान के पास, जिसकी वजह से प्लेटलेट्स नहीं बन चा-, बन, बन पाती हैं, कोगुलेशन नहीं हो पाता और हमारा ब्लड जो है कॉन्स्टेंटली क्या करता रहता है, नॉन स्टॉप ब्लीड करता रहता है। हेट्रोजाइगस फीमेल यहाँ पे कैरियर होती है, हीमोफीलिक से आके बेटे के अंदर ये डिजीज जा सकता है। और क्योंकि ये डिजीज विक्टोरिया के अंदर भी था, क्वीन विक्टोरिया जो कि इंग्लैंड की रानी थी, इसीलिए इसको हम रॉयल डिजीज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और फीमेल का हीमोफिलिक बड़ा ही रेयर है इस केस में, क्योंकि दोनों क्रोमोसोम पे डिफेक्ट बड़ा मुश्किल से मिलता है, राइट। तो ये चीज बड़ा ही क्या है, अनकॉमन सा होता है। नेक्स्ट हमारा आ जाता है sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia की बात करते हैं, सिंगल जीन वाला डिजीज हो जाता है। कैसे सिंगल जीन का कैसे हो जाता है भाई, यहाँ पे हमारे पास ना एक, अ, वो होता है आरबीसी की शेप के लिए, ठीक है, आपके पास हीमोग्लोबिन होता है, सबको पता होगा, हम सबके पास क्या है, हीमोग्लोबिन है, है ना, क्या होता है हमारे पास, सबके पास हीमोग्लोबिन है, ठीक है। अब इस हीमोग्लोबिन की अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पे, तो इसके अंदर दो होती हैं, अ, आपकी मैं बात करूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे भी लिखा होगा, हम्म, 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 हम्म।
ओके आओ, ये जो हीमोग्लोबिन है, इस हीमोग्लोबिन के लिए भी हमारे पास जीन होते हैं कि हमारा हीमोग्लोबिन कैसा होगा, कैसा बनेगा, हीमोग्लोबिन किस सीक्वेंस से बनेगा, उसके लिए भी हमारे पास जीन होते हैं। और इस हीमोग्लोबिन के जो मॉलिक्यूल है, इससे हमारी आरबीसी की शेप डिपेंड करती है। मान तो लो हमारे हीमोग्लोबिन के सीक्वेंस में चेंज आ जाए तो सीधी सी बात है आरबीसी के शेप के अंदर ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, शेप चेंज हो जाएगा, राइट। तो हमारे पास हीमोग्लोबिन के लिए दो जीन है, एक एच बी ए, एक H B S. H B A और एच बी एस के अंदर से तीन पॉसिबिलिटी पॉसिबल है कि एक H B S H B S हो जाए, ठीक है, एक हमारा H B A H B S हो जाए, ठीक है। तीन हमारे यहाँ पे जो पॉसिबिलिटी है वो होती है। बट अगर मान लो ये वाली कंडीशन आ जाए तो हमको जो है ये डिजीज हो जाएगा, तो हम क्या हो जाएंगे यहाँ पे इन्फेक्ट हो जाएंगे। तो मतलब ये वाली कंडीशन अच्छी तो नहीं है, कम से कम ये वाली कंडीशन कम से कम अच्छी तो नहीं है। अगर तो मान लो वहां पे एच बी ए और एच बी एस है तो वहां पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट एच बी एस और एच बी एस है तो उसकी वजह से हमारा ग्लूटामिक एसिड यानी आपका ग्लूटामिक एसिड वेलाइन पे से रिप्लेस हो जाएगा। वहां पे होना चाहिए glutamic acid, but glutamic acid के मारेगा लात और आ जाएगा वेलाइन, और जिसकी वजह से, और ये आपका होता क्या है, आपकी बीटा ग्लोबिन चेन की सिक्स्थ पोजीशन पे, ठीक है, हीमोग्लोबिन की बीटा चेन की सिक्स्थ पोजीशन पे, जिसकी वजह से जैसे ही आपका जीएजी यानी ग्लूटामिक एसिड की जगह जीयूजी हो जाएगा, यानी कि ये वेलाइन हो जाएगा, valine GAG glutamic GAG GUG valine हो जाएगा, तो हमारी शेप शिकल जैसी हो जाएगी आरबीसी की, जो कि हमारी ब्लड की आर्टरीज में, हमारी वेसल्स में अटक जाएंगी और ब्लड के फ्लो को रोक देंगी। That is sickle cell anaemia. आगे हमारा जाता है फिनाइल कीटोनुरिया, इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो ये मुझे बताने की I don't think so जरूरत है, आप चाहे चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, ये हम कर चुके हैं। थैलेस्मिया, थैलेस्मिया जो है हल्का फुल्का वही हमारे हीमोग्लोबिन के अंदर ही करता है गड़बड़, ये भी ये भी हमारा ऑटोसोमल लिंक्ड डिजीज है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे आपका पार्टनर पेरेंट जो है कोई भी हो सकता है, मेल हो या फीमेल हो, आपका मदर हो या फादर हो, किसी से भी आपको डिजीज आ सकता है। यहाँ पे कोई फिक्स नहीं है कैरियर कि भैया यही कैरियर होगा। होता क्या है, हमारी हीमोग्लोबिन के अंदर दो चेन होती है, एक अल्फा होती है, एक बीटा होती है। क्या होती है, एक अल्फा होती है, एक आपकी बीटा चेन होती है। मान तो लो यहाँ पे हमारी एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल बन जाए तो उससे हमको हो जाता है एनीमिया, हमने अभी अभी पढ़ा है ना, सिकल सेल एनीमिया हो जाता है। बट यहाँ पे अब की बार हम बात कर रहे हैं कि जो हमको डिफेक्ट हुआ है ठीक है, थैलेसीमिया के अंदर यहाँ पे हमारा जो अल्फा थैलेसीमिया, तो बीटा थैलेसीमिया होता है और अल्फा थैलेसीमिया होता है। अल्फा थैलेसीमिया यानी कि अल्फा चेन के अंदर गड़बड़, बीटा थैलेसीमिया यानी बीटा चेन के अंदर गड़बड़। ज्यादातर हमारे पास जो है अल्फा वाला होता है, बीटा वाला बहुत कम होता है। तो अल्फा जो थैलेसीमिया है वो कंट्रोल होता है दो जीन से, एच बी ए वन से, एच बी ए टू से, एच बी ए वन से और एच बी ए टू से हमारा ये कंट्रोल होता है, जिसके पास सोलह सोलह क्रोमोसोम होते हैं हमारे पेरेंट्स के पास, सोलह एक के पास, सोलह एक के पास, इसके लिए एच बी ए वन के लिए और एच बी ए टू के लिए, ठीक है। मान तो लो यहाँ पे कोई भी किसी तरीके की डिलीशन या फिर चेंजमेंट आ जाती है, कोई भी जीन हमारा अफेक्ट हो जाता है, हमारे पास थोड़ा सा भी अल्फा रीजन या फिर हमारा, अ, अल्फा बीटा रीजन कोई भी हमारा थोड़ा बहुत भी कम बनता है, कम प्रोड्यूस हो जाता है, तो वहां पे हो जाती है गड़बड़, ठीक है। ऐसे ही बीटा थैलेसीमिया, जैसे वहां पे 16 था, यहाँ पे 11 जीन है जो कि बीटा थैलेसीमिया को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो ये आपका हल्का सा अंतर है, हालांकि शेप यहाँ पे चेंजमेंट है, सिकल सेल एनीमिया से अलग हो जाता है। वहां पे तो ये था कि आपका हीमोग्लोबिन बराबर है, आरबीसी की शेप चेंज है, यहाँ पे हमारे पास वो हीमोग्लोबिन ही कम बन रहा है, हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी हो जाती है, जिसकी वजह से हमको एनीमिया हो जाता है, simple as that. Next is Down syndrome. Down syndrome, Down syndrome की अगर मैं बात करूँ तो सिंपल सा हो जाता है हमारा। अगर मैं बात करूँ तो ये आपका मेल में भी हो सकता है, ये आपका मेल में भी हो सकता है, एज वेल एज ये आपका फीमेल में भी हो सकता है, दोनों में हो सकता है, ठीक है। होगा क्या यहाँ पे, होगा ये कि हमारा जो क्रोमोसोम नंबर 21 होता है उसके पास एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम आ जाता है, जहां पे हमारी ट्राइसोमी हो जाती है। क्या हो जाती है, 21 क्रोमोसोम की ट्राइसोमी, यानी हमारे पास 3 क्रोमोसोम है 21 नंबर पे। और ये जो आपका था, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था लेडॉन डाउन, उन्होंने इसका डिस्कवर किया था। और इसके अंदर क्या होता है, अगर मान लो कोई इन्फेक्टेड पर्सन है, किसी के साथ ये सिचुएशन होती है, तो छोटी सी गर्दन, हाथ बिल्कुल छोटे छोटे से, उनके अंदर ऐसे इतना गहरी गहरी क्रीज होती है जैसे कि खून निकलने वाला है, थोड़ा मेंटली डिसऑर्डर उनका होता है, बोलेंगे कुछ, कहेंगे कुछ, करेंगे कुछ, ऐसे वाली कंडीशन इनके साथ होती है। मुंह जनरली खुला रखेंगे, छोटी सी फरोड जीभ होगी। नेक्स्ट is Klinefelter. कहाँ से क्लाइनफेल्टर, कैसे किंग, यानी कि सिर्फ और सिर्फ आदमियों में होता है। यहाँ पे आदमियों के अंदर क्या होता है, 44 प्लस एक्स वाई, मान लो यहाँ पे एक एक्स क्रोमोसोम और एक्स्ट्रा आ जाए तो हमारे पास हो जाएगा 44 प्लस एक्स एक्स वाई। यहां से अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एक्स एक्स कंडीशन भी है और एक्स वाई कंडीशन भी है, यानी फीमेल के फीचर भी आते हैं और मेल के फीचर भी आते हैं। और जब मेल फीमेल दोनों के फीचर हो जाए तो that is Klinefelter syndrome, right. और यानी आदमी है मेन तो, क्योंकि आपका फीमेल मेल्स के अंदर होता है, स्पेसिफाइड होता है कि मेल्स के अंदर ही रहेगा, तो आपके फेमिनिन फीचर जैसे कि ब्रेस्ट की डेवलपमेंट जिसको हम कहते हैं गायनेकोमेस्टिया, ये चीज आपकी वहां पे हो जाती है और ऐसे इंडिविजुअल नॉर्मली स्टेराइल होते हैं, ठीक है। Next and last is our Turner syndrome, that is very last, uh, last of our topic. इसके बाद कोई भी हमारा पेंडिंग नहीं रहेगा, हमारा पूरा का पूरा ये कंप्लीट हो जाएगा वन शॉट। I think मैंने आपकी हार्डली 60 मिनट्स ली होंगी।
सिक्सटी मिनट से पहले ही मैंने आपका वन शॉट जो है क्या कर दिया है, कंप्लीट कर दिया है, राइट। तो अगर टर्नर सिंड्रोम की मैं बात करूं तो टर्नर सिंड्रोम जो हमारा होता है ये होता है अगर महिला के अंदर, ये आपका फीमेल के अंदर स्पेसिफाइड होता है कि ये जो है एक एक्स क्रोमोसोम यहाँ पे हो जाता है गायब, यानी कि महिला के अंदर 44 प्लस एक्स एक्स होना चाहिए तो एक एक्स गायब हो जाएगा, 44 प्लस एक्स ओ हो जाएगा। ओ का मतलब है जीरो, यानी कि वो है ही नहीं यहाँ पे, ठीक है। यानी कि 45 टोटल, 46 की बजाय 45 क्रोमोसोम हो जाएगा। और यहाँ पे हमारी ओवरी मैच्योर नहीं हो पाती है, प्री मैच्योर ही रह जाती है, रूडिमेंट्री ही रह जाती है, जिसकी वजह से और बहुत सारे सेकेंडरी फीचर्स जैसे कि लड़की की ब्रेस्ट की डेवलपमेंट, आवाज़ का चेंज होना, प्यूबिक हेयर्स आ जाना, ये सारी चीज़ें नहीं हो पाती है। साथ में ऐसी महिला स्टेराइल भी होती है, बच्चा नहीं जन्म दे सकती। तो it is all about our chapter guys. I think we are done, and if there is any kind of doubt then do let me know in the comment box. Thank you so much guys and stay connected. कल हम करेंगे इसी चैप्टर के PYQ, लेटर ऑन हम बात करेंगे किस चीज़ की, एक सैम्पल पेपर हम लगाएंगे, नॉट PYQ, वैसे वाला PYQ नहीं, चैप्टर के नहीं, एक सैम्पल पेपर टाइप हम लगाएंगे और नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे डीएनए के बारे में। तो अभी के लिए good bye, have nice day and bye bye.